Computer Education में आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल में। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। मैं ENGINEER VIKASH KUMAR। तो आज का वीडियो मैं स्टार्ट करता हूँ। कंप्यूटर फंडामेंटल में एमसीक्यू टेस्ट सीरीज है। ये RAJASTHAN POLICE वालों के लिए, PATWAR वालों के लिए और भी डिफरेंट डिफरेंट एसएससी, बैंक, रेलवे सभी प्रकार के एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो आपको क्वेश्चंस को कंप्लीट देखना है। इनकी क्वेश्चंस की व्याख्या मैं ऑप्शंस के अकॉर्डिंग करता रहूँगा। बाकी जो क्वेश्चंस के जो एक्स्ट्रा फैक्ट है यहाँ पे मैं बताता रहूँगा। तो अपने वीडियो को कंटिन्यू मैं स्टार्ट करता हूँ। तो अपना आज का क्वेश्चन है फर्स्ट, विश्व का पहला मिनी कंप्यूटर कौन सा है? तो आप लोगों को ये बताना है। तो विश्व का विश्व का पहला मिनी कंप्यूटर कौन सा है? तो आप यहाँ पे पी डी पी एट है, ठीक है। तो आपको ये वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चंस हैं तो आपको याद होने चाहिए। एक्चुअल में बेसिक फैक्ट हैं, कंप्यूटर हिस्ट्री से रिलेटेड हैं और अदर कंप्यूटर फंडामेंटल से मैंने क्वेश्चंस लिए हैं। तो विश्व का पहला मिनी कंप्यूटर कौन सा है? तो पी डी पी एट है। ये विश्व का पहला मिनी कंप्यूटर है। तो इसकी फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? प्रोग्रामेबल डेटा प्रोसेसर इसकी फुल फॉर्म होती है, या प्रोग्राम डेटा प्रोसेसर भी बोलते हैं, या अलग-अलग जो, जो बुक में लिखी हुई होती है तो programmable data processor, program data processor एक ही बात है। तो नेक्स्ट है, इसी के अंदर है, ये किसके द्वारा डेवलप किया गया था? ये डिजिटल इक्विपमेंट, इक्विपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा इसको डेवलप किया गया था। ये क्या होता था? 12 बिट जो पी डी पी एट था, तो ये इस प्रकार से इसमें यूज किया गया था। तो आप लोगों को इस क्वेश्चंस के बारे में आपको इतनी डिटेल में आपको पता होना चाहिए कि विश्व का पहला मिनी कंप्यूटर कौन सा था? पी डी पी एट था। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? प्रोग्रामेबल डेटा प्रोसेसर होती है। ये डिजिटल इक्विपमेंट कॉरपोरेशन से द्वारा डेवलप किया गया था पी डी पी एट, ठीक है। आपको इस प्रकार से आपको याद रहना है। क्वेश्चन नंबर 2 है, भारत का पहला कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया था? ये बेसिक क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। बेसिक क्वेश्चंस है, कंप्यूटर के जो हिस्ट्री है, बेसिक फंडामेंटल्स है, वहाँ से क्वेश्चंस पूछा जाता है कि भारत का पहला जो कंप्यूटर है वो कहाँ स्थापित किया गया था? ये कलकत्ता में स्थापित किया गया था। सांख्यिकी जो है वहाँ पे इसका स्थापित किया गया था। तो इसकी देखना है यहाँ पे भारतीय सांख्यिकीय संस्था, भारतीय सांख्यिकीय संस्था कोलकाता में इसको स्थापित किया गया था। भारत का पहला जो कंप्यूटर था वो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, किसी स्थान, किस स्थान पर भारत का पहला डाकघर एटीएम खोला गया था? ये डाकघर एटीएम की बात कर रहा है तो आपको याद रखना है चेन्नई के अंदर खोला गया था। ये बेसिक क्वेश्चंस हैं, इस प्रकार को आप क्वेश्चंस को रटना ही है, ये समझने वाले क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। अब भी बात करते हैं भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है। तो भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक बताना है। ये क्वेश्चन एसएससी के अंदर बहुत ही बार पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एसएससी या बैंक या किसी प्रकार के एग्जाम में पूछा जा सकता है। सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है? विजय भटकर है, ठीक है। तो ये सुपर कंप्यूटर के जनक कहा जाता है। जिस प्रकार से कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? चार्ल्स बाबेज को कहा जाता है। इसी प्रकार कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर के जनक विजय भटकर को कहा जाता है। सुपर कंप्यूटर के बारे में अगर बात की गई है तो डिटेल में देखते हैं। परम एट हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर डेवलप किया गया था और यहाँ पे परम ten thousand nineteen ninety eight के अंदर इसको डेवलप किया गया था। और बेसिक इस, इसको डेवलप करने वाली जो संस्थान सीडेक है, सीडेक अपने हेड क्वार्टर कहाँ है इसका? सीडेक, सीडेक का जो हेड क्वार्टर कहाँ लोकेशन पुणे के अंदर है। सीडेक हेड क्वार्टर पुणे के अंदर है इसका सीडेक। और सीडेक की फुल फॉर्म भी कई बार कंपटीशन एग्जाम में पूछी गई है। क्या है सीडेक की full form? Centre for development of advance computing, ठीक है। Centre for development of advance computing इसकी फुल फॉर्म है। तो आपको याद रखना है सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? विजय भटकर को कहा जाता है। जो परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर थे ये इसी के द्वारा डेवलप किए गए थे। स्टार्टिंग में भारत का जो सुपर कंप्यूटर था ना, उसी के द्वारा डेवलप किया गया था विजय भटकर के द्वारा। सीडेक पुणे के अंदर स्थापित संस्थान है बड़ी कंप्यूटर के अंदर, तो central for development of advance computing है। तो ठीक है, इसके बारे में आप लोगों को इतना नॉलेज पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। Question number next, question number five है अपना पी सी एक्स टी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आपको लोगों को बताना है पी सी एक्स टी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो ये वन लाइनर क्वेश्चन हैं, आपको याद रखना है। पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी होता है। ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। पी सी एक्स टी का फुल फॉर्म क्या है? पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी इसका फुल फॉर्म है। और ये प्रकार का जो कंप्यूटर्स है तो उसको आईबीएम के द्वारा डेवलप किया गया था। आईबीएम की फुल फॉर्म भी कई बार कंपटीशन एग्जाम में पूछी गई है। इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होती है, तो आपको पता होना चाहिए आईबीएम की फुल फॉर्म क्या होती है। इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होती है आईबीएम की फुल फॉर्म। तो नेक्स्ट, विश्व का सबसे सस्ता टेबलेट पीसी कौन सा है? ये तो आप लोगों को क्वेश्चन रटना ही पड़ेगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, टेबलेट पीसी कौन सा है सबसे सस्ता? आकाश।
तो आपको याद रखना है सबसे सस्ता आकाश है। आकाश जैसे कि फ्री है, आप घूम सकते हो। तो आप विश्व का सबसे सस्ता टेबलेट पीसी कौन सा है? आकाश है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर सेवन है, वर्तमान में वर्तमान में विश्व का सबसे तेज गति का सुपर कंप्यूटर कौन सा है और किस देश के द्वारा उसको डेवलप किया गया था? तो आपको ये बताना है, हाल ही में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वर्तमान में विश्व का सबसे तेज गति का सुपर कंप्यूटर कौन सा है और किस कंट्री के द्वारा डेवलप किया गया था? जापान के द्वारा डेवलप किया था फुगाकू। ये आपको नाम याद रखना है, जापानीज नेम है फुगाकू, जापान के द्वारा डेवलप किया गया था। विश्व का सबसे तेज गति का सुपर कंप्यूटर है, सुपर कंप्यूटर है विश्व का तेज गति विश्व के अंदर, तो याद रखना आपको। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत का सबसे तेज गति का सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो आपको ये क्वेश्चंस आपको रटना ही है, इसका कोई समझने का तोड़ नहीं है, आप क्वेश्चंस को रटना ही पड़ेगा। भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? ये बेसिक फैक्ट है, एक्चुअली के अंदर जो क्या है बेसिक क्वेश्चंस हैं और इनको रटना ही है। और ये सार्वभौमिक सत्य वाक्य की तरह यूज होते हैं कंप्यूटर के अंदर। भारत के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम बताइए, तो ये प्रत्यूष है। वर्तमान में भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर प्रत्यूष है और प्रत्यूष से पहले मिहिर था, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन का आंसर राइट करना है। अब क्वेश्चन आ जाता है अब 2020 के अंदर एग्जाम में, 2020 के बाद जितनी भी एग्जाम होती हैं उसमें जब तक अपडेट नहीं होता है, भारत का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? तो प्रत्यूष है। प्रत्यूष से पहले अगर प्रत्यूष ऑप्शन में नहीं होता है तो फिर आपको मिहिर एग्जाम देना, एग्जाम्पल देना पड़ेगा। मिहिर, मिहिर आपको सही मानना पड़ेगा। और मिहिर नहीं है प्रत्यूष है तो प्रत्यूष आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी स्पीड कहाँ किसमें नापी जाती है? पेटाफ्लॉप में मापी जाती है इसकी स्पीड। सुपर कंप्यूटर की जो गति होती है पेटाफ्लॉप में मापी जाती है, तो याद रखना आपको। इसकी जो खोज कब हुई थी? अभी हाल ही में जनवरी 2018 में की गई थी, ठीक है। तो आपको क्वेश्चंस को आपको देखना है, इसकी स्पीड किसमें मापी जाती है? पेटाफ्लॉप्स में। जनवरी 2018 में इसको डेवलप किया गया था, प्रत्यूष कंप्यूटर को, सुपर कंप्यूटर को डेवलप किया गया था। Next question number nine, first generation of computer example. आपको फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर के एग्जाम्पल आपको बताना है। तो ये सारे ENIAC, electronic numerical integrated and computer, तो आपको किसमें बताना है? फर्स्ट जनरेशन के जो कंप्यूटर के एग्जाम्पल हैं वो आपको बताना है। तो फर्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पे एनिक, एनिक की फुल फॉर्म भी कई कंपटीशन एग्जाम में पूछी जाती है। Electronic numerical integrated integrated and computer होती है इसकी फुल फॉर्म। सेकंड अपना एडवेक आता है, एडवेक की भी फुल फॉर्म कंपटीशन एग्जाम में पूछी जाती है। इलेक्ट्रॉनिक डिस्क्रीट वेरिएबल होती है ऑटोमेटिक कंप्यूटर, तो electronic discrete variable automatic computer होती है इसकी एडवेक की फुल फॉर्म भी। और यूनिवेक की यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर होती है, आपको याद रखना है यूनिवर्सल और फिर ऑटोमेटिक कंप्यूटर इसकी फुल फॉर्म होती है यूनिवेक का। ये वेबसाइट जन वेबसाइट कंप्यूटर था यूनिवेक, ठीक है।
I B M seven zero one ये भी फ़र्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है। तो कई बार ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है क्वेश्चन फ़र्स्ट, इनमें से फ़र्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर कौन सा है, या इनकी एन ए की फुल फॉर्म, एडवेक की फुल फॉर्म, यूनिवेक की फुल फॉर्म, इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। I B M six five zero ये भी है, I B M seven zero one ये भी फ़र्स्ट जनरेशन की कंप्यूटर है। तो आपको मैंने फ़र्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर के इतने सारे एग्जाम्पल बता दिए, इनकी फुल फॉर्म एग्जाम्पल इस प्रकार का क्वेश्चन कंपटीशन में पूछा जाता है। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको एनालिसिस करने के बाद में ही आपको मैं प्रोवाइड करवाता हूँ, भले चाहे टाइम लग जाए, आपको एनालिसिस करके सही जानकारी आपको प्रोवाइड कराना मेरी जिम्मेदारी है। तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर दस है, इंटरनेट क्या है? तो देखना इस प्रकार के क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस के अंदर किसी भी प्रकार के एग्जाम हो, चाहे कंप्यूटर से रिलेटेड एग्जाम हो, चाहे किसी प्रकार की एग्जाम हो जहाँ computer fundamental basic history M S office जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपको वन लाइनर के रूप में बेसिक फैक्ट के बारे में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। इंटरनेट क्या है? तो इंटरनेट की बेसिक अगर बात की जाए तो इंटरनेट का पूरा नाम क्या होता है? इंटरनेशनल नेटवर्क। कई बार कंपटीशन एग्जाम में पूछा जा सकता है और पूछा गया है कि इंटरनेशनल नेटवर्क, जो इंटरनेट का फुल फॉर्म, फुल जो नेम होता है वो इंटरनेशनल नेटवर्क होता है। दूसरा नेटवर्क ऑफ नेटवर्क को अपन इंटरनेट कहते हैं, ठीक है। नेटवर्क ऑफ नेटवर्क को इंटरनेट कहते हैं। तो कई बार पूछा जाता है कि इंटरनेट किसे कहते हैं, तो नेटवर्क ऑफ नेटवर्क को ही इंटरनेट कहा जाता है। इंटरनेट का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल नेटवर्क, या इंटरनेट का आप पूरा नाम मान लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट, इंटरनेट का जो पिता किसे कहा जाता है? विंटन सर्फ को। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है एसएससी के अंदर। एसएससी के अंदर एक या दो क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछे जाते हैं, तो वहाँ एसएससी बैंकिंग में एक क्वेश्चन आता है कि इंटरनेट का पिता किसे कहा जाता है? विंटन सर्फ को, याद रखना। इंटरनेट का पिता किसे कहा जाता है? विंटन सर्फ को कहा जाता है। इंटरनेट का आविष्कार कब हुआ था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को इंटरनेट का आविष्कार हुआ था। विंटन सर्फ को इंटरनेट का पिता कहा जाता है, आपको ये याद रखना है। तो देखो, भारत में इंटरनेट की जो सेवा जो प्रारंभ हुई थी ये पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे के दिन हुई थी। तो आप याद रखना, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे के दिन हुई थी। और पहला जो आईएसपी कौन था? ISP internet service provider. ISP की फुल फॉर्म आप रखना याद, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होती है। और पहला आईएसपी था वीएसएनएल, विदेश संचार निगम लिमिटेड था, ये याद रखना। उसके बाद में आया था बीएसएनएल, भारत संचार निगम लिमिटेड, बीएसएनएल के बाद में आया था। तो याद रखना वीएसएनएल और बीएसएनएल, वी और बी याद रखना इस प्रकार के टर्म्स में। तो पहला आईएसपी अगर पूछा जाता तो वीएसएनएल, विदेश संचार निगम लिमिटेड, और बीएसएनएल भारत संचार निगम लिमिटेड। और इंटरनेट की शुरुआत भारत में पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे के दिन हुई थी। इंटरनेट के पिता विंटन सर्फ को कहा जाता है। नेक्स्ट, डब्ल्यू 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 क्या है? World wide web Tim Berners के द्वारा इसको डेवलप किया गया था, ये ब्राउज़र था, ठीक है। इसके बारे में बेसिक जानकारी आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो इंटरनेट पर डब्ल्यू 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 क्या क्या है मतलब है इसका, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा था। इंटरनेट पर किसी भी वेबसाइट का जो पता होता है, जो एड्रेस होता है, वो डब्ल्यू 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 से स्टार्ट होता है, जिसका पूरा नाम क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब होता है। जिसका पूरा नाम क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब होता है। जिसका विकास कब किया गया था? 1989 में किया था। किसके द्वारा किया गया था? टिम बर्नर्स के द्वारा किया था। तो आपको इस प्रकार की बेसिक फैक्ट और बेसिक जानकारी आपको इसको रटना ही पड़ेगा, इसका कोई समझने का सुझाव नहीं है, आपको याद रखना है, बार बार आपको प्रैक्टिस करनी है। इन क्वेश्चनों की अगर बार बार आप प्रैक्टिस करते हो तो आपके कई कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे और आपके बेसिक जो क्वेश्चंस आते हैं तो वो आपको सही हो जाएंगे एग्जाम में। तो नेक्स्ट, भारत की जो पहली राजनीतिक पार्टी थी जिसने अपनी वेबसाइट इंटरनेट पर बनाई थी, वो कौन सी पार्टी थी? ये बीजेपी थी, भारतीय जनता पार्टी थी। ये क्वेश्चंस हाल ही में उस टाइम में पूछा गया था जिस टाइम में बीजेपी की गवर्नमेंट सेंटर में बनी थी। तो उस टाइम में क्वेश्चन किसी एग्जाम में आया था, वहाँ से मैंने एग्जाम से लिया है क्वेश्चन। भारत की पहली राजनीतिक पार्टी ऐसी थी जो अपनी वेबसाइट इंटरनेट पर बनाई थी, ये बीजेपी थी। बीजेपी का मतलब भारतीय जनता पार्टी। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं। भारत में, ये क्वेश्चन भी उसी टाइम में आया था एग्जाम में। भारत में सर्वप्रथम सिक्किम राज्य ने अपनी टेलीफोन डायरेक्टरी इंटरनेट पर उपलब्ध कराई थी। तो ऐसा क्वेश्चन आया था, भारत ने सर्वप्रथम अपनी टेलीफोन डायरेक्टरी इंटरनेट पर उपलब्ध कराई, वो कौन सा राज्य है? तो वह कौन सा राज्य है? सिक्किम राज्य में, सिक्किम राज्य है जो सर्वप्रथम अपनी जो इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध करवाई थी। तो ये तीनों क्वेश्चन इस प्रकार के क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में आपको कहीं ना कहीं देखने को मिले। अगर जो कोई स्टूडेंट चार पाँच साल से जो एग्जाम दे रहा है तो ये क्वेश्चंस आपको उसको देखने को मिलेंगे ज़रूर, इस प्रकार के देखने के मिले होंगे और जो आगामी जो एग्जाम देंगे तो उनमें आपको देखने को मिलेंगे। ये एक्चुअल में जो फैक्ट हैं, ये ऐसे क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एक दो क्वेश्चंस इस प्रकार से आता है और मेरिट में इस प्रकार के क्वेश्चंस को जो सही करता है तो वो ही आगे निकल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। डोमेन नेम क्या होता है? ठीक है, डोमेन नेम मैंने यहाँ पे सारे इंक्लूड कर दिए हैं वन लाइनर के अंदर, तो आपको ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगा लेना। यहाँ पे डोमेन नेम की बात करते हैं, ये एक विशेष नाम होता है जो इंटरनेट की साइट की पहचान दिलाता है और यूआरएल के अंत में डॉट के बाद में लिखा जाता है। यूआरएल में डॉट के बाद में लिखा जाता है। ठीक है, तो यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? Uniform resource locator. Competition exam में पूछा गया है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यूआरएल का फुल फॉर्म होता है।
और डोमेन जैसे डॉट कॉम किसको रिप्रेजेंट करता है, डॉट कॉम किसको रिप्रेजेंट करता है, कॉमर्शियल को रिप्रेजेंट करता है। और डॉट जी ओ किसको रिप्रेजेंट करता है, सरकारी जितनी भी संस्थान होती हैं उसको रिप्रेजेंट करता है। डॉट इन किसको रिप्रेजेंट करता है, भारत को, यहाँ पे इंडिया को रिप्रेजेंट करता है। डॉट नेट किसको रिप्रेजेंट करता है, यहाँ पे नेटवर्क को रिप्रेजेंट करता है। डॉट ओ आर जी किसको रिप्रेजेंट करता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, किसी संस्थान को इसको रिप्रेजेंट करता है, ऑर्गेनाइजेशन को। एजुकेशन, ये संस्थान जितनी भी शैक्षणिक संस्थान होती हैं, जैसे एजुकेशन संस्थान होती हैं, डॉट ई डी यू व्यक्त करता है। डॉट बी आई जी कितने किससे डिनोट करता है, बिजनेस से करता है। तो आपको जितने भी मैंने यहाँ पे डोमेन नेम लिखे हैं और ये किससे संबंधित हैं, तो आपको ये याद रखना है, ये एग्जाम में क्वेश्चंस कहीं ना कहीं पूछे जा सकेंगे और इस प्रकार का ही एग्जामिनर होता है, तो उस प्रकार से पेपर को आपको सेट करके ये डोमेन नेम से क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। जितने भी जितने भी मैंने यहाँ पे डोमेन नेम लिखे हैं वो सारे डोमेन नेम एग्जाम में पूछे गए हैं, उनका पूरा एनालिसिस करके एग्जाम पेपरों का मैंने इस प्रकार का आपको सेट करके दिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सही मिलान करना आपको, ये क्वेश्चन बेसिक हिस्ट्री से बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है, तो सही मिलान करना आपको। फर्स्ट जनरेशन किसमें, इस फर्स्ट जनरेशन में किसका यूज किया गया था, तो यहाँ पे वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया था। सेकंड जनरेशन में किसका यूज किया गया था, आपको यहाँ पे बताना है, ट्रांजिस्टर का यूज किया गया था। थर्ड जनरेशन में किसका यूज किया गया था, आईसी चिप का यूज किया गया था। फोर्थ जनरेशन में किसका यूज किया गया था, एलएसआई और वीएलएसआई। एलएसआई का एलएसआई का फुल फॉर्म क्या होता है, लार्ज स्केल इंटीग्रेशन होता है। वीएलएसआई का मतलब होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन होता है। आईसी का इंटीग्रेटेड सर्किट इसका फुल फुल फॉर्म होता है आईसी। आईसी की जो थर्ड जनरेशन के अंदर रिलेटेड है, इसकी जेम्स किल्बी द्वारा इसकी खोज की गई थी, ठीक है। ये वैक्यूम ट्यूब फर्स्ट जनरेशन से हो गया, सेकंड से बात करते हैं ट्रांजिस्टर, थर्ड से बात करते हैं आईसी, फोर्थ से अपने एलएसआई वीएलएसआई हो गया। इसके बाद में आज के वीडियो के लिए इतने ही मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना। ये वीडियो RAJASTHAN POLICE, PATWAR, LDC, सूचना सहायक, आने वाली भर्ती, COMPUTER TEACHER, LDC, ग्राम सेवक, PATWAR, सब जितनी भी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम है वहाँ एसएससी, बैंक, रेलवे सभी प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.